जाहिन आप मैंसे बहुत से लोग रेलवे में सफर करते समय ट्रैक के किनारे इस सेप का ये ऐलमूनियम का बॉक्स जरूर देखे होंगे ये क्या करता है ट्रैक से गुजरने वाली जो ट्रेने होती है उनका स्पीड, डारेक्शन और उनके पहियों को गिन लेता है एक्सल को गिनता है, पहिया नहीं एक्सल, अभी समझेंगे वो क्या होता है कैसे इसको फीट किया जाता है, तो ये एक तरह का स्टोरेज डिवाइस से इसके ऐलमूनियम बॉक्स को खोल लिएगा तो इसके अंदर एक डिवाइस मिलेगा जो इस्टोर करके रखता है और इस डिवाइस से एक वाइरिंग के थुरू इस पटरी पे कनेक्ट किया जाता है यहाँ देखिए इस पटरी पे से कनेक्ट कर दिया गया जैसे यहाँ से चक्का गुजरेगा, वो काउंट कर लेगा कितना चक्का गुजरा है आप कहिएगा कि चक्का को count करके क्या होगा ये जो एलमुनियम के एकसल counter box जो बोले जाते हैं इसे ये हर 4-5 km पे लगाए जाते हैं जैसे माल लिया कि कोई train गुजरी है तो 5 km पहले जितने चक्के उसमें थे वो भी उतने ही चक्के आगे भी होने चाहिए इस चक्के को गिन के हम ये बता सकते हैं कि पूरी ट्रेन गुजरी है या नहीं ऐसा तो नहीं कि ट्रेन को बीच में हाथसा हो गया दो बॉगी पीछे का छुट गया और ट्रेन चली गई अब बॉगी के अंदर बैटे हुए लोग सोच रहेंगे ट्रेन रुकी हुई गया थोड़ी नहीं जहाक के कोई देखता है कि इन या नहीं की चला गया डीगे बोबो और कोको यह हम पढ़ा दिए हैं वैग बार में तो दीखे यह चकह हो गए अब यह तो 4 चक्के दिख रहा है तो इस जोड़के को रखता है इनंहें जोड़के रखता है एकसल, तो यह एकसल, इएर एकसल, यानि एक बॉगी में आपको दो ठो एकसल मिलेगा, इसाचके जूड़े रहता है, सानवाईगा दो एकसल मिलेगा, अब बात करते हैं, एक ट्रैन के डिब्बे में, ऐसी कितनी बॉगी होती है, तो ऐसी ऐसी आपकी दो बॉगी मिलेगी एक डिब्बे में यहाँ भी एक एकसल होगा यहाँ भी एक एकसल होगा और एक एकसल यहाँ होगा यानि एक बॉगी में कितने एकसल मिल गए चार अब सपोच किजिए कि कोई 10 बॉगी की ट्रेन है तो उसमें कितने आपके एकसल मिलेंगे? 40 एकसल मिल जाएंगे अगर 10 बोगी की ट्रेन है तब अब यो एलमुनियम बोक्स होता है ये ये क्या करता है? गिन लेता है अगर माली ही यहां से 10 बोगी की ट्रेन गई न तो वो गिन लेगा कि भीया इसमें 40 एकसल है तुरत अगले 5 किलोमीटर दूर अगले बोक्स को इनफर्म कर देगा कि जो इधर से गाड़ी गई है उसमें हम काउंट किये है 40 थो था देखो तो 40 जा रहा है किने अगर 40 उस बोक्स को भी पार करके निकलेगा वो तो ढब ढब करके गिन लेगा इसी में से 40 निकल गया तो कोई दिक्कत नहीं अगर 40 से कम हो गया तो ये वाला जो बोक्स होता है अगला सिगनल को रेड कर देगा और मैसेज भेंज देगा अपने नियरेस्ट रेलवे स्टेशन को कि भाईया ये देखिए 40 को एक्सल होना चाहिए से 5 को छोड़ के आया है कहीं उलाग दिया होगा कहीं दूसर का भोगिया चेक करिए तुरत एमर्जनसी डिक्लियर्ड हो जाता है रेलेवे के स्टाफ, आरपी, एप जी आरपी सब आ जाते हैं कि आखिर इसका एक दो भोगी में देखिए इसकी स्पीड बता रहा है 263 किलोमीटर डिरेक्शन उस डिरेक्शन में और वही अगर इधर से भी कोई ट्रेन आएगी जैसे यह तो कोई छोटा सा इंजन टाइप का है कुछ इसकी स्पीड कम है तो इसको भी बता देगा यहाँ स्पीड बता दिया यहाँ एकसल काउंट करके इस डिवाइस में रख देगा तो यह बड़ा जरूरी होता है कितनी भी तेजी से स्पीड से ट्रेन आएगी उसकी एकसल को काउंट करेगा और इसको तुरत भेजेगा अगले इस्टेशन पे कि इस ट्रेन में इतने एकसल है इतना ही एकसल पार होना चीए इससे ही पता चलता है कि ट्रेन सेफली इंटरी की और निकल गई यह मैसेजिंग के थुरू आते रहता है वायर के थुरू पूरा अंदर वायर बिछा रहता है यह बहुत जरूरी है, loaded गाड़ियों के लिए भी, मलगाड़ियों वगरा के लिए एक्सल को count किया जाता है, ताकि इसको भी safe delivery की जा सके, आप देखेंगे किसी भी एक्सल पर जैसे यहाँ load पड़ेगा, यह message भेज़ देगा, आगे transmit कर देता है, आई होप आप समझ गया होंगे, नेक्स्ट वीडियो में हम बता देंगे कि यह नीले रंग की ICF coach क्या होती है, और लाल रंग की LHB coach क्या होती है, आप वंदे भारत यह नहीं train 18 के coach को देखेगा, तो इससे जुर्या का अलगे है, इसको बर्जर बोलते हैं आपर, तो ICF, बर्जर, LHB क्या होता है, बोगी क्या होता है, coach क्या होता है, compartment क्या होता है, cabin क्या होता है, loop क्या होता है, car क्या होता है, इसके अंदर lawn क्या होता है, ये सब के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में समझा देंगे तब तर के लिए जैहिं